Hey everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar. दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं JvZoo Product Approval के बारे में। गाइस बहुत सारे बिगिनर्स जो इस पर्टिकुलर वीडियो को देख रहे होंगे उनके क्वेश्चंस रहते हैं कि सर Affiliate Marketing में हम JvZoo के ऊपर अकाउंट तो बना लेते हैं, लेकिन जब प्रोडक्ट अप्रूवल के लिए जाते हैं तो हमारा जो अप्रूवल है वो नहीं होता है। तो क्या रीजंस हैं, क्या आपको तैयारी कर लेनी चाहिए पहले ही ताकि आपको अप्रूवल में कोई प्रॉब्लम ना हो? किन वजहों से अप्रूवल जो है आपको नहीं मिलता है, किस वजह से vendors आपको अप्रूवल नहीं देते हैं, किस वजह से आप एफिलिएट नहीं कर पाएंगे, इन सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे और क्या-क्या हमें करना चाहिए ताकि हमें अप्रूवल लेने में कोई प्रॉब्लम ना हो और क्या बिगिनर्स को अप्रूवल नहीं मिलेगा, ये बात है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, बिगिनर्स को भी अप्रूवल मिल जाता है, बट आपको सही चैनल पता होना चाहिए। कुछ चीज़ों को डिस्कस करेंगे, बहुत सारी क्लैरिटी मिल जाएगी। अगर आपको भी अप्रूवल नहीं मिल रहा है तो यहाँ से आपको बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स मिल जाएंगे जिनके ऊपर आप काम करके वापस जो है प्रोडक्ट के अप्रूवल्स ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा स्पेसिफिक JvZoo के ऊपर ज़रूर हूँ, बट ये वाली जो गाइड है केवल JvZoo के लिए नहीं है, ये जो वीडियो है केवल JvZoo के लिए नहीं है, ज़्यादातर जो दूसरे एफिलिएट नेटवर्क्स हैं, मार्केट प्लेसेस हैं, तो वो भी इन्हीं सब चीज़ों को फॉलो करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। और सबसे पहली चीज़ कि क्यों जो है हमारा जो एफिलिएट रिक्वेस्ट है वो अप्रूव नहीं होती, उसकी पहले बात कर लेते हैं। पहली चीज़ तो जो बेसिक आपकी एप्लीकेशन, जैसे मैंने आपको दिखाया था लास्ट वाले वीडियो मैंने बात करी थी, जहां पर JvZoo के प्रोडक्ट वाले सेक्शन में हम लोग गए थे और वहां पर जब हम रिक्वेस्ट जो है करने जाते हैं तो वहां पर हमें एक छोटा सा फॉर्म दिखता है। तो बड़े सारे लोग क्या करते हैं, सिंपल रिक्वेस्ट पे क्लिक कर दिया और फॉर्म में ना कुछ इन्फॉर्मेशन दी ना कुछ दिया। तो ऐसे केसेस में क्या होगा, सीधी सी बात है भाई, रिजेक्ट हो जाओगे। आपका प्रोफाइल कितनी स्ट्रांग क्यों ना हो, लेकिन आप रिजेक्ट हो जाओ क्योंकि आपने कुछ मैसेज ही वहां पर नहीं लिखा, राइट। तो इस टाइप की बेसिक गलतियां तो बिल्कुल ही नहीं करनी है। Second is convincing is required. देखो ऐसा नहीं है कि आपको कुछ बताना ना पड़े, ऐसा नहीं है कि आपको कन्विंस ना करना पड़े किस चीज़ के लिए। जैसे मैं अगर इस प्रोडक्ट का मालिक हूं और आप मेरे पास आते हो कि भाई मैं इस प्रोडक्ट को बेचना चाहता हूं, तो आप कितने अच्छे एफिलिएट क्यों ना हो, लेकिन फिर भी आपको यहां पर कन्विंस करना पड़ेगा एक बार उस वेंडर को या इस प्रोडक्ट के मालिक को, देखो मैं बेच लूंगा और मैं बेच लूंगा और मैं इस वजह से बेच लूंगा। तो आपके पास इस टाइप के रीजंस होने चाहिए। आगे बढ़ते हैं। अगर आपकी सेल्स हिस्ट्री जीरो है, ठीक है, पहले आपने कोई भी सेल नहीं करी, ना आपने कोई तैयारी करके रखी हुई है, तो भी आपके जो प्रोडक्ट अप्रूवल की जो रिक्वेस्ट है वो डिनाई हो सकती है। नो ऑनलाइन प्रेजेंस, ये भी बहुत सारे लोग मिस्टेक करते हैं, हालांकि है बहुत ही बेसिक सी चीज, कोई आपका ऑनलाइन प्रेजेंस ही नहीं है, आपने मैसेज भी लिखा, ठीक है, आपने कन्विंस भी किया, लेकिन आपका कोई ऑनलाइन प्रेजेंस ही नहीं है, कोई जानता ही नहीं है, आपकी कोई ऑनलाइन आइडेंटिटी ही नहीं है, राइट। तो फिर आपके रिकमेंडेशन से लोग किस तरीके से जो है वो प्रोडक्ट्स लेंगे? आपके कोई फॉलोअर्स नहीं है, आपका कोई ब्लॉग नहीं है, आपका कोई यूट्यूब चैनल नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पर जब आपके पास किसी भी तरीके की ऑडियंस नहीं है, भले ये सारी चीज़ें आपने कर ली, बट अगर आपके पास कोई ऑडियंस नहीं है तो भी आपको प्रोडक्ट अप्रूवल नहीं मिलेगा। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, राइट, कि आपके पास किसी ना किसी तरीके की ऑडियंस ज़रूर होनी चाहिए। और जिस भी प्रोडक्ट को आप प्रमोट करने जा रहे हैं, जिस भी वेंडर के पास जा रहे हैं, उसके प्रोडक्ट से रिलेवेंट आपके पास ऑडियंस होनी चाहिए कि भाई अगर मैं इस प्रोडक्ट को लोगों को रिकमेंड करूंगा तो लोग हैं जो खरीद लेंगे इसको, राइट। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है।
EPCs and conversion rate is also their concern. Their concern का मतलब मैं यहाँ वेंडर की बात कर रहा हूँ, उनको अपने EPCs और कन्वर्जन रेट को भी नहीं गिराना होता। बात कर लेते हैं EPC क्या होता है। EPC होता है अर्निंग पर क्लिक। तो अगर कोई नया खिलाड़ी आ गया, ठीक है, कोई नया बंदा आ गया जिसको ज़्यादा Affiliate Marketing के बारे में नहीं पता है, उसको उतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, और उसको अगर वेंडर ने प्रोडक्ट को एफिलिएट करने का या प्रोडक्ट को जो सेल करने का, रिकमेंड करने का अगर उसने अप्रूवल दे दिया, एफिलिएट अप्रूवल दे दिया, तो वो क्या करेगा, वो बहुत ज़्यादा क्लिक्स लेकर आ जाएगा, है ना, ट्रैफिक लेकर आ रहा है, बट अगर रिलेवेंट ट्रैफिक नहीं होगा तो सेल नहीं होगी। तो क्लिक्स बहुत ज़्यादा हो गए, सेल कम हुई, तो जो उनकी अर्निंग पर क्लिक है, उस प्रोडक्ट की इंपॉर्टेंट मेट्रिक, उस प्रोडक्ट की सक्सेस किससे पता चलती है? अर्निंग पर क्लिक से। जैसे मैं एक प्रोडक्ट बेच रहा हूँ, ठीक है, और उस उस प्रोडक्ट को बेचने के लिए जैसे मैं क्लिक्स लेकर आ रहा हूँ, राइट, तो मान के चलते मैंने 10 क्लिक्स लाए उस प्रोडक्ट को बेचने के लिए और मैंने एक प्रोडक्ट बेच दिया दस डॉलर का, ठीक है, तो हर क्लिक पे मैंने कितना कमाया? अगर मेरा ये दस डॉलर का प्रोडक्ट मैंने बेचा तो हर क्लिक पे मैंने एक डॉलर कमाए। हाँ, वहीं पर अगर मैंने पचास क्लिक्स यहाँ पर मैं ले आया, पचास क्लिक्स, ठीक है, और मैंने कमाए दस डॉलर, तो यहाँ पर क्या होगा? यहाँ पर तो अमाउंट बहुत कम हो गया ना, एक डॉलर से बहुत ज़्यादा कम हो गया, ये लगभग लगभग पॉइंट टू के आसपास हो गया। तो यहाँ पर जो अर्निंग पर क्लिक है वो रिड्यूस हो गई। तो जब नए खिलाड़ी आ जाएंगे ना, जिनको पता नहीं है बहुत ज़्यादा Affiliate Marketing के बारे में, जिनका कोई बैकग्राउंड नहीं है, जिनके पास कोई बढ़िया तगड़ी ऑडियंस नहीं है, तो क्या होगा? क्लिक्स बहुत ज़्यादा आएंगे उस एफिलिएट लिंक के ऊपर, और जब क्लिक्स बहुत ज़्यादा आएंगे और लोग खरीदेंगे नहीं, तो उनके प्रोडक्ट की जो EPC है वो डिक्रीज होगी। आप तो नए खिलाड़ी थे, आपने तो अब उनकी EPC डाउन कर दी, ठीक है, जो अर्निंग पर क्लिक है। अब जो बड़े एफिलिएट्स हैं, अच्छे एफिलिएट्स हैं, वो आए उस प्रोडक्ट को देखने की, हाँ भाई मैं इस प्रोडक्ट को प्रमोट करना चाहता हूँ। अब जब उन्होंने देखी EPC किसकी, EPC तो बड़ी डाउन है, तो वो क्या करेंगे, उस प्रोडक्ट को प्रमोट ही नहीं करेंगे, ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा नहीं, इसकी तो EPC ही डाउन है। बट EPC डाउन क्यों हुई? क्योंकि उन्होंने नए खिलाड़ियों को अपॉर्चुनिटी दे दी थी, जिन्होंने बहुत सारी क्लिक्स तो जो है दिला दी, बट उन पे सेल नहीं हुई, तो अर्निंग नहीं हुई। तो कुल समझने की बात यह है कि आप चाहे इसको EPC जैसे टेक्निकल टर्म से समझना चाहो, चाहे बिल्कुल आम जो है देसी भाषा में समझना चाहो कि कन्वर्जन रेट उनका डिक्रीज हो गया था। तो अगर कन्वर्जन रेट डिक्रीज हो जाएगा तो क्या होगा, बाकी के जो एफिलिएट्स हैं वो उस प्रोडक्ट के ऊपर ध्यान नहीं देंगे। तो वो नए खिलाड़ियों पे क्यों चांस लें, है ना, नए प्लेयर्स पे क्यों चांस लें वो, जब उनको पता है कि हमारा प्रोडक्ट दमदार है और नए प्लेयर्स को अगर हम मौका देंगे तो हो सकता है बड़े ज़्यादा क्लिक्स आ जाएं और हमारा प्रोडक्ट बिके ना, तो वहाँ पर प्रॉब्लम हो जाएगी। तो कहते हैं कि फिर जब सुपर एफिलिएट्स, जो तगड़े एफिलिएट्स होते हैं, वो हमारे प्रोडक्ट के ऊपर ध्यान नहीं देंगे। तो ऐसी चीज़ें भी जो आपके एफिलिएट रिक्वेस्ट है उसके रिजेक्शन का कारण बन सकती है, सब ध्यान में रखना है अपने को, ठीक है। उसके बाद फिल्टर, फिल्टर भी लगाते हैं कि फालतू लोग निकल जाए, बिना मतलब जो एफिलिएट जो लिंक लेना चाहते हैं वो लोग निकल जाएं, सीरियस लोग ही आए, है ना, जो जो प्रोफेशनल है, जो इस फील्ड में काम कर रहे हैं वही लोग आए, जो पहले से एफिलिएट कर रहे हैं वही लोग आए। तो ये रीजन है। बट ऐसा नहीं कि इनको ओवरकम नहीं किया जा सकता है, ऐसा नहीं है कि आप स्टार्ट नहीं कर सकते, बिल्कुल कर सकते हो।
आगे बढ़ते हैं, तो क्या हमें करना चाहिए, किन बेसिक चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए वो भी मैं बता देता हूँ। देखो, प्रोडक्ट रिव्यू का ब्लॉग या यूट्यूब चैनल आपके पास होना चाहिए, तब जाकर आप इन सास प्रोडक्ट्स के बारे में सोचें, क्योंकि ज़्यादातर जो इनके प्रमोशंस होते हैं वो रिव्यू के बेसिस पर ही होते हैं। तो आपको इसको ध्यान रखना है कि रिव्यू का आपके पास प्लेटफॉर्म तैयार हो। अब रिव्यू के प्लेटफॉर्म की बात करें तो कहाँ करोगे आप रिव्यू? या तो अपनी वेबसाइट के ऊपर करोगे, रिव्यू से रिलेटेड कोई वेबसाइट हो या आपका कोई यूट्यूब चैनल होगा उसके ऊपर करोगे। तो ऐसे सोर्सेज आप बना के रखो, यही आप दिखाओगे अपने वेंडर को, राइट। उसके बाद आपके पास email list है तो भी आपका काम बन सकता है। Name jacking बड़ी मज़ेदार चीज़ है। ये होता क्या है कि जैसे there is one super affiliate, कोई एक बहुत ही सुपर एफिलिएट है, सुपर एफिलिएट है और वो साथ ही साथ एफिलिएट ट्रेनर भी है, ठीक है, एफिलिएट ट्रेनर भी है। लेट से उसका नाम है एक्स, तो आपने क्या बोला कि मैं मिस्टर एक्स का मेंटी हूँ, ठीक है, और ये तो बहुत अच्छे एफिलिएट हैं भाई, सबको पता है, सभी वेंडर्स को पता है, सुपर एफिलिएट है किसी प्लेटफॉर्म के। तो मैं मिस्टर एक्स का मेंटी हूँ, ठीक है, इनसे मैं सीख रहा हूँ, तो आप मेरे को एफिलिएट लिंक दे दीजिए। ऐसा हो जाता है और <laughs> एफिलिएट लिंक मिल जाता है, अप्रूवल्स मिल जाता है, बट ये सही होना चाहिए, मतलब क्रॉस चेक अगर किया जाए उसको तो ये सही निकले। सेकंड चीज़ क्या है, यहाँ पर आप देख सकते हो जो लास्ट है बेसिकली इस पर्टिकुलर लिस्ट में, वो ये है कि आप उस प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं। फाइन, अगर आप उस प्रोडक्ट को खरीद लेते हैं चांसेस आपके बढ़ जाते हैं कि आपको वहां पर एफिलिएट लिंक मिल जाए, क्योंकि फिर वेंडर समझता है कि अगर आपने यहाँ पर प्रोडक्ट में पैसे इन्वेस्ट किए which means that you are serious, आप इसको प्रमोट करना चाहते हैं। ऐसे नहीं आप बोल रहे हैं कि नहीं नहीं मेरे को जो है आप प्रोडक्ट का लिंक दे दीजिए मैं प्रमोट करूंगा। एक ये चीज़ होती है कि आपने पैसा लगा दिया, प्रोडक्ट को खरीद लिया, अब आपके पास प्रोडक्ट आ गया, आप उसको अच्छे से आप स्टडी करोगे, तो वेंडर समझता है कि आप सीरियस हो और आप जो है अब आपने प्रोडक्ट को खरीद लिया तो आप इसको प्रमोट भी करोगे। इन सभी चीज़ों में एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि आप वेंडर से डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में आए, ठीक है। कहने का मतलब यह है, कैसे डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में आएंगे, जैसे मैंने आपको बताया था, जब उनके आप जेवी पेज पे जाएंगे, जॉइंट वेंचर वाला जो पेज होता है उनका जो पेज के ऊपर जाएंगे, तो वहां कोई ना कोई आपको कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन जरूर मिल जाएगी, उनके जो भी एफिलिएट मैनेजर्स हैं वो उसकी मिल जाएगी आपको, या जो भी उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के इस एफिलिएट वाले सेगमेंट से रिस्पॉन्सिबल है उनकी आपको कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल जाएगी, उनसे आप कॉन्टैक्ट करके सारी चीज़ें जेन्युइन रख के ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। बट ट्रैफिक का सोर्स आपको प्रूव करना पड़ेगा, this is the only thing which is very much important, right. तो I believe चीज़ें समझ में आई होंगी, और ये गाइड केवल JvZoo के लिए नहीं है, सिंपल सी चीज़ें, बहुत ही सिंपल सी चीज़ें, ये कोई भी एफिलिएट नेटवर्क के ऊपर आप जाएंगे चीज़ें इसी तरीके से होती हैं। आपके जो प्रोडक्ट्स के डिसअप्रूवल होंगे या रिजेक्शंस होंगे जब आप एफिलिएट के लिए रिक्वेस्ट करेंगे, वो सारे इन्हीं रीजंस के ऊपर होते हैं और उनको इसी तरीके से जो मैंने दूसरे स्लाइड में बताया इसी तरीके से ओवरकम किया जा सकता है। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.